हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में क्लास टेन चैप्टर नंबर थ्री की एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर थर्ड का फोर्थ पार्ट सॉल्व करेंगे। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, आपको इसमें पहले तो linear equations फॉर्म करनी है, उसके बाद आपको क्या करना है, सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करना है। कंडीशंस क्या क्या दे रखी है पहले स्टेटमेंट को रीड कर लेते हैं। जो टैक्सी वो चार्ज करती है फिक्स्ड चार्जेस, मींस टैक्सी के कुछ तो फिक्स्ड चार्जेस है किसी भी सिटी में ट्रैवल करने के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या है, चार्जेस पर किलोमीटर, चार्जेस पर किलोमीटर भी चार्ज करती है। तो फिक्स्ड चार्जेस मान लिया x and charges per kilometre मान लिया वाई। तो 10 किलोमीटर के लिए जो डिस्टेंस 10 किलोमीटर है उसके लिए कितना पे करना पड़ता है वन जीरो फाइव रुपीज, और 15 किलोमीटर के लिए कितना पे करना पड़ता है वन फिफ्टी फाइव रुपीज। आपको दोनों चीजें निकालनी है, फाइंड करनी है, फिक्स्ड चार्जेस भी और चार्जेस पर किलोमीटर भी। साथ में आपको ये भी फाइंड करना है कि अगर डिस्टेंस 25 किलोमीटर ट्रेवल किया गया है तो कितना चार्ज पे करना पड़ेगा। तो सॉल्व कर लेते हैं इसको। देखिए सबसे पहले let the fixed charges be x, solution let the fixed charges, fixed charges be x rupees, be rupees x, and charges per kilometre, and charges per kilometre कितने हैं रुपीज वाई, ये एज्यूम कर लिया। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या दे रखा है, फर्स्ट टेन किलोमीटर के लिए, तो उसमें फिक्स चार्जेस हैं एक्स, वो हमने मान लिया कि एक्स फिक्स चार्जेस हैं, ओके। उसके बाद चार्जेस पर किलोमीटर, वन किलोमीटर के लिए वाई रुपीज, तो टेन के लिए कितना हो जाएगा टेन वाई, तो ये हो गया टेन वाई एंड कितना पे किया टेन किलोमीटर के लिए वन जीरो फाइव रुपीज, तो is equal to one zero five. Similarly second condition क्या हो जाएगी, fix charges x rupees and fifteen kilometre की जर्नी के लिए कितना हो जाएगा फिफ्टीन वाई, टोटल कितना पे किया है वन फिफ्टी फाइव रुपीज, तो ये हो गया वन फिफ्टी फाइव। हमारे पास दो इक्वेशंस हो गई, equation first and equation second. आपको इनको सॉल्व करना है एंड किस मेथड से सॉल्व करना है, सब्स्टिट्यूशन मेथड से। तो सब्स्टिट्यूशन मेथड में हम क्या करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों इक्वेशंस में से कोई भी एक इक्वेशन लेंगे, उसमें से x की वैल्यू या y की वैल्यू दूसरे में निकालेंगे उसके अपोजिट में, एंड नेक्स्ट इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो सॉल्व कर लेते हैं पहले। तो from equation first, from equation first, from equation first से आपने x का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं y में, तो टेन वाई को ट्रांसपोज करेंगे दूसरी तरफ आर एच एस में लेके जाएंगे तो साइन चेंज हो जाएगा इसका, it is minus ten y. तो ये हो गया आपका इक्वेशन नंबर थर्ड, एक्स का वैल्यू आ गया आपका in the terms of y. Now इसको सब्स्टिट्यूट करोगे किसमें, फर्स्ट में कि सेकंड में, जिससे फाइंड किया है, फर्स्ट से फाइंड किया है उसे दूसरे में करना होता है। मीन्स अगर सेकंड में फाइंड करते हैं तो फर्स्ट में पुट करते हैं। तो on substituting S U B S T I T U T I N G, on substituting the value of x, the Value of x in equation second, in equation second. क्यों? क्योंकि फर्स्ट से फाइंड किया था। सेकंड इक्वेशन क्या है देखिए, सेकंड इक्वेशन है x plus fifteen y is equal to one fifty five. तो x की वैल्यू इसमें कितनी हो जाएगी, वन जीरो फाइव माइनस में टेन वाई। तो पुट कर लेते हैं, तो वन जीरो फाइव माइनस में टेन वाई एंड प्लस में फिफ्टीन वाई भी लिखा हुआ है, तो plus fifteen y is equal to one fifty five. इसको सॉल्व करने के बाद हमें y की वैल्यू मिल जाएगी। Y की वैल्यू हम फाइंड कर सकते हैं। देखिए जो y है, जिसमें y दे रखे हैं आपको, जिसमें वेरिएबल्स दे रखे हैं, उनको रखना है लेफ्ट हैंड साइड में, और जिसमें वेरिएबल्स नहीं है, कांस्टेंट टर्म्स हैं जो, उनको लेके जाओगे आप राइट हैंड साइड में, और जब 105 को राइट हैंड साइड में लेके जाओगे तो साइन चेंज हो जाएगा। And minus ten y plus fifteen y कितना हो जाएगा, five y. Similarly one fifty five minus one zero five will be fifty. Y की वैल्यू निकाल सकते हैं इसको सॉल्व करने के बाद। फाइव मल्टीप्लाई में है तो आर एच एस में जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, कैंसिल आउट कर लेंगे तो कितना हो गया, y की वैल्यू हो गई टेन। तो y का आंसर कितना हो गया आपके पास, टेन हो गया। अब y क्या माना था आपने, पर किलोमीटर, आपने क्या माना था, चार्जेस पर किलोमीटर, तो कितना आ गया आपके पास, टेन रुपीज। इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें x फिक्स चार्ज निकालने हैं, तो y को किसमें पुट करेंगे हम, इक्वेशन नंबर थ्री में। इक्वेशन नंबर थ्री कौन सी है आपकी, वन जीरो फाइव माइनस में टेन वाई, तो इसमें पुट कर लेते हैं। On putting the value of, on putting the value of, putting the value of y, value of y in equation three, in equation three, three में क्यों पुट कर रहे हैं, क्योंकि इसमें कैलकुलेशन इजी हो जाएगी, बाकी आप फर्स्ट एंड सेकंड दोनों में से किसी में भी पुट कर सकते हो, ठीक है, आप किसी में भी पुट कर सकते हो, लेकिन हम इसमें पुट कर रहे हैं। ओके, थर्ड में तो x is equal to one zero five minus में टेन वाई, y की वैल्यू कितनी है टेन, तो टेन इंटू टेन हो जाएगा ये, it will be one hundred five minus में ten into ten is hundred and this is equal to five. तो आपके फिक्स चार्जेस कितने हो गए, five rupees, and charges per kilometre कितने थे, टेन रुपीज। उसके बाद अगर आप क्वेश्चन देखोगे तो देखो आपको क्या और फाइंड करना है, आपको ये भी बताना है कि कितना पे किया डिस्टेंस ट्रेवल 25 किलोमीटर के लिए। तो 25 किलोमीटर के लिए कैसे फाइंड करेंगे कितना पे किया है, तो सॉल्व कर लेते हैं इसको। Money pay, money paid for 25 kilometre, 25 kilometre, तो कंडीशन क्या हो जाएगी इसके लिए, देखिए सबसे पहले आपको लिखना फिक्स चार्जेस, फिक्स चार्जेस हैं x and charges per kilometre है y, तो ये हो जाएगा x प्लस ट्वेंटी फाइव वाई। तो x क्या है फाइव, फिक्स चार्जेस फाइव हैं एंड ये कितने हैं y, charges per kilometre ten, आपने इनकी वैल्यू देखी थी, तो ये हो गया आपके पास कितना टू फिफ्टी फाइव, तो कितना हो गया आपके पास टू फिफ्टी फाइव रुपीज। तो लास्ट में आपको क्या क्या फाइंड करना था, तो हम सभी चीजें लिख देते हैं एक साथ में। Hence Charges per kilometre, charges per kilometre is rupees 10, charges, fixed charges, fixed charges rupees 5 and money paid for, money paid for 25 kilometre, ये आपने कितना फाइंड किया है, रुपीज टू डबल फाइव। तो ये आपने तीनों जो आपको फाइंड करने थे, तीनों चीजें फाइंड कर ली, फिक्स चार्जेस भी, चार्जेस पर किलोमीटर भी एंड 25 किलोमीटर के लिए भी चार्जेस। Okay, thank you.